अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है आकाश और मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कि हम लोग व्हाट्सएप की जो प्राइसिंग है उसको किस तरह से समझ सकते हैं और व्हाट्सएप मार्केटिंग आप लोगों के लिए किस तरह से बेनिफिशियल हो सकती है और व्हाट्सएप की जो 24 आवर की विंडो है वो किस तरह से वर्क करती है। आज ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इसके अंदर गाइड आउट करूँगा और साथ ही साथ मैं आप लोगों को पैनल का एक ओवरव्यू भी प्रोवाइड करूँगा ताकि आप लोग WhatsApp marketing, WhatsApp broadcasting, automations, chatbots and साथ ही साथ अपनी जो लीड्स हैं उनको किस तरह से मैनेज कर सकते हैं और अपने एजेंट्स को किस तरह से लीड्स असाइन कर सकते हैं। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग ये सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सो आए चलते हैं हम लोग व्हाट्सएप प्राइसिंग के ऊपर। सबसे पहले हम लोग सबसे पहले व्हाट्सएप की बिज़नेस प्राइसिंग की Website के ऊपर आ जाते हैं, जिसके अंदर यहाँ पे हमारे पास चार ऑप्शंस आ रहे होते हैं, जिसके अंदर authentication, marketing, utility and service message होता है। ऑथेंटिकेशन मैसेज का ये मतलब होता है कि अगर आप एक ऑथेंटिकेशन मैसेज सेंड आउट करना चाहते हैं अपने लॉगिन के अंदर या किसी भी अपनी ऐप के थ्रू, जिसके थ्रू आप लोग एक ओ टी पी सेंड करवाना चाहते हैं, तो आप यहाँ से ऑथेंटिकेशन मैसेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर हम लोग पाकिस्तान की बात करें, ऑथेंटिकेशन मैसेज को हम सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट अ करेंसी हम डॉलर्स के अंदर कर लेते हैं, तो हमें जो एक ऑथेंटिकेशन मैसेज है वो zero point zero two two eight का पड़ता है। अगर इसी को हम zero point zero two two eight को हम पी के आर के अंदर कर लेते हैं तो ये हमें six rupees thirty three Pakistani rupees के अंदर एक जो कन्वर्सेशन है वो काउंट की जाएगी। उसके बाद अगर हम मार्केटिंग के मैसेज के ऊपर आ जाएं, मार्केटिंग का मैसेज बेसिकली क्या है और वो किस टाइम पे यूज़ होता है। अगर तो आप एक ब्रॉडकास्ट चलाना चाहते हैं, अपनी जो कैंपेन है आपकी, अगर आप बल्क मैसेजिंग के लिए इसको यूज़ करना चाहते हैं WhatsApp Business API को, तो आपको जो मार्केटिंग मैसेज है वो zero point zero four seven three rupees का पड़ता है, जो कि अगर हम यहाँ पे इसको कन्वर्ट करें तो ये थर्टीन रुपीज़ थर्टीन पैसा का पर कन्वर्सेशन आपको चार्ज होगी। मैं आप लोगों को कन्वर्सेशन का भी गाइड आउट करूँगा कि कन्वर्सेशन किस तरह से वर्क करती है। इसके बाद यूटिलिटी मैसेज आता है। यूटिलिटी का मैसेज का मतलब ये है कि आप जो भी मैसेज सेंड आउट करते हैं अपने कस्टमर को, जिसके अंदर आप इनवॉइसेस, चालान्स, फ़ी चालान्स या अदरवाइज़ आप कोई भी अगर ऐसा मैसेज सेंड आउट कर रहे हैं जिसके अंदर वेरिएबल्स हैं। वेरिएबल्स बेसिकली क्या होते हैं? कस्टमर नेम, कस्टमर की इनवॉइस आईडी, डेट एंड सारी जो चीज़ें हैं बाकी, अगर आप वो ऐड ऑन करते हैं तो उसको यूटिलिटी के अंदर हम लोग काउंट आउट करते हैं। उसी के बाद हमारे पास एक सर्विस मैसेज की कैटेगरी आती है। सर्विस मैसेज बेसिकली हमें जो चार्ज होता है, ओके, यूटिलिटी की जो चार्जेस हैं वो भी मैं आप लोगों को गाइड आउट करता जाऊँ। यूटिलिटी मैसेज जो है वो हमें 1.50 पैसा का पड़ता है अगर आप पर कन्वर्सेशन सेंड आउट करते हैं, मतलब अगर आप 1000 कन्वर्सेशन स्टार्ट करते हैं तो 1.50 पैसा का आपको पर कन्वर्सेशन चार्जेस आएंगे।
इसके बाद आपको सर्विस मैसेज जो है वो zero point zero one four two का पड़ता है, जो कि हम अगर पाकिस्तानी रुपीज़ के अंदर चेंज आउट करें तो ये थ्री रुपीज़ नाइन्टी फोर पैसा का पड़ता है। बेसिकली सर्विस मैसेजेस क्या हैं, मैं आप लोग को थोड़ा सा गाइड आउट करता चलूँ। सर्विस मैसेज बेसिकली ये है, आपको वन थाउजेंड फ्री कन्वर्सेशंस दी जाती हैं जो कि व्हाट्सएप की तरफ से हर मंथ आपको प्रोवाइड की जाती हैं, जो कि हमारे प्राइसिंग प्लान्स के अंदर मेंशन भी हैं। इसके अंदर सर्विस मैसेजेस होते हैं, बेसिकली वन थाउजेंड सर्विस मैसेजेस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाते हैं, जिसके अंदर आपको इनकमिंग मैसेजेस जो हैं वो वन थाउजेंड फ्री हैं। उसके बाद आपको पर कन्वर्सेशन जो चार्जेस आ रहे होंगे वो थ्री पॉइंट नाइन्टी फोर पैसा के हिसाब से चार्ज हो रहे होंगे, जो कि पाकिस्तान के रेट्स हैं। अगर आप इन्हीं को रेट्स को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपनी मार्केट को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आप इंडिया को सिलेक्ट करें तो इंडिया के अंदर आपको यही मैसेज zero point zero zero four का पड़ता है और जो उसका मार्केटिंग मैसेज है वो zero point zero one zero seven का पड़ता है, जो कि अराउंड, अ, दो रुपये या वन रुपीज़ का पड़ता है आपको पी के आर के अंदर। इसी तरह से अगर आप यूके या यूएस की मार्केट को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से यूके की मार्केट को सिलेक्ट कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको यहाँ पे प्राइसिंग सारी मेंशन हो जाएगी। मैं आप लोग को थोड़ा सा और गाइड करता चलूँ कि आप लोग के अंदर यहाँ पे आप लोग को तीन पैकेजेस मिलते हैं, जिसके अंदर स्टैंडर्ड पैकेज है, ग्रोथ पैकेज है एंड स्केल पैकेज है। स्टैंडर्ड पैकेज जो है वो टेन डॉलर्स मंथली आपको मिलता है, जिसके अंदर वन थाउजेंड कॉन्टैक्ट लिमिट आपको मिलती है। वन थाउजेंड की पैनल की कॉन्टैक्ट लिमिट है। ये बेसिकली हमारा पैनल है जिसके अंदर जस्ट आप वन थाउजेंड कॉन्टैक्ट्स को अपलोड या रिसीव कर सकते हैं। अगर आपसे वन थाउजेंड लोग अगर कनेक्ट करते हैं तो जस्ट वन थाउजेंड ही आपसे कनेक्ट कर पाएंगे, अदरवाइज़ उसके बाद आपको पैकेज को अपग्रेड करवाना पड़ेगा, जो कि आपका ऊपर ग्रोथ पैकेज के ऊपर आना पड़ेगा। ग्रोथ पैकेज के अंदर आपके पास टेन थाउजेंड की कॉन्टैक्ट लिमिट होती है। उसी के अंदर आपको लाइव चैट का ऑप्शन भी है, चैट बॉट के टेम्पलेट रिप्लाईज भी मिल जाते हैं और चैट बॉट की अवेलेबिलिटी भी मिल जाती है। इसी के अंदर आपको एजेंट सिस्टम भी मिलता है, जिसके अंदर आप अपने फाइव एजेंट्स भी क्रिएट कर सकते हैं। ये एजेंट सिस्टम्स वगैरह किस तरह से वर्क करते हैं मैं आपको आगे वीडियो के अंदर बताता हूँ। इसके बाद हमारे पास स्केल पैकेज है, जिसके अंदर आप अनलिमिटेड कॉन्टैक्ट्स को रीच आउट कर सकते हैं और अनलिमिटेड कॉन्टैक्ट्स को आप रिसीव भी कर सकते हैं, ताकि अनलिमिटेड कॉन्टैक्ट्स जो हैं वो आपसे रीच आउट कर सकें। इसके अंदर अनलिमिटेड कॉन्टैक्ट लिमिट का ये मतलब है कि आपको पैनल की अनलिमिटेड कॉन्टैक्ट लिमिट दी जाती है, पर पर कन्वर्सेशन जो चार्जेस हैं वो आपको हिट होंगे इसमें। इसी के अंदर आपको तीनों पैकेजेस के अंदर वन वन थाउजेंड कन्वर्सेशन जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। इसी के अंदर हमारी एटीन डॉलर सेटअप फ़ी है, जो कि हम लोग फर्स्ट टाइम आपसे चार्ज करते हैं, जिसके अंदर हम आपका सारा सेटअप प्रॉपरली करके थर्टी डेज़ की जो Support है, आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है पैनल के अंदर यूजेज में, आप हमसे ले सकते हैं। इसमें वेरीफाइड अकाउंट और नॉट वेरीफाइड अकाउंट का ये सिनेरियो है। हमारे कस्टमर्स का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है वेरीफाइड अकाउंट का क्या मतलब है। अगर तो आपका बिजनेस पोर्टफोलियो वेरीफाइड है तो आप unlimited messages per day send out कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपका अनवेरीफाइड है तो आप जस्ट 250 मैसेजेस पर डे कर सकते हैं। पर हमारी रिकमेंडेशन ये होती है कि आप अपने बिज़नेस को वेरीफाई करवा के ही WhatsApp Business API को यूज़ करें, ताकि आपका बिज़नेस नेम व्हाट्सएप के ऊपर शो रहा हो, ना कि आपका नंबर। इसी के अंदर आप ब्लू टिक के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसके अंदर आपके पास नाम के आगे ब्लू चेक मार्क भी आ रहा होगा, जिसके थ्रू आप वेरीफाइड एक कंपनी शो हो रहे होते हैं।
ओके, सो आए मैं आप लोगों को पैनल के ऊपर लेके चलता हूँ। बेसिकली ये ऑन Cloud API का पैनल है जिसके थ्रू आप अपनी कैंपेन्स रन कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर आप अपनी एक्सेल की फाइल्स अपलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पे अपने चार्ट बॉट्स बना सकते हैं और क्रिएट टेम्पलेट्स क्रिएट सकते हैं। इसी के अंदर आपके पास यहाँ पे चार्ट का ऑप्शन है, कैंपेन्स का ऑप्शन है, फ्लो बॉट का ऑप्शन है, टीम का ऑप्शन है, क्रिएट लिंक का ऑप्शन है, कॉन्टैक्ट्स हैं, टेम्पलेट्स हैं, कीवर्ड बॉट है एंड एपीआई डॉक्स हैं। अगर मैं आप लोग को कोई भी एक चैट ओपन करके दिखाऊं तो आप यहाँ से अपने किसी भी एजेंट को चैट असाइन भी कर सकते हैं। यहाँ से अपने इमोजीज सेंड कर सकते हैं, यहाँ से इमेजेस सेंड कर सकते हैं और यहाँ से आप अपने पीडीएफ फाइल्स वगैरह या कोई फाइल्स अगर डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं। यहीं से आप अपने कस्टमर्स के साथ डायरेक्टली चैट आउट भी कर सकते हैं। मैं आप लोगों को थोड़ा सा गाइड करता चलूँ, बेसिकली ये व्हाट्सएप किस तरह से वर्क करता है। अगर मैं आप लोगों को एक गाइड करूँ, अगर मैं यहाँ से एक हाई का मैसेज सेंड करना चाहता हूँ तो मैं हाई का मैसेज यहाँ से सेंड नहीं कर सकता क्योंकि you can reply only with the template message. ठीक है, मैं यहाँ से जस्ट एक टेम्पलेट सेंड उस टाइम पे कर सकता हूँ, जो कि मैं अगर यहाँ से टेम्पलेट मैसेज करूँ तो मेरा एक टेम्पलेट मैसेज सेंड होगा जिसके जो फर्स्ट मैसेज है जस्ट उसी के चार्जेस मुझे आएंगे। उसके बाद 24 आवर्स के लिए जो मेरी विंडो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगी, जिसके अंदर मैं कस्टमर के साथ 24 आवर तक फ्री ऑफ कॉस्ट बात कर सकता हूँ। इसी के अंदर आप टेम्पलेट के नीचे बटन्स भी बना सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ से आप सेंड कैंपेन भी कर सकते हैं। अगर मैं आप लोग चैट के ऊपर ले आऊँ व्हाट्सएप के अंदर, अगर मैं यहाँ पे चैट बॉट आप लोग को चेक करवाना चाहूँ, अगर आप यहाँ पे हाई का एक मैसेज करते हैं तो आपको एक ऑटोमेशन के ऊपर रिस्पॉन्स आएगा, ठीक है, जिसके अंदर welcome on to On Cloud API, select your language from the below options to so we can serve you better. आप यहाँ से अगर इंग्लिश को प्रेस करते हैं तो आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा जो कि इंटरेस्टेड या नॉट इंटरेस्टेड का आएगा। अगर मैं इंटरेस्टेड को करता हूँ तो आपको एक टेम्पलेट फेच होगा जिसके अंदर आपको एक मैसेज रिसीव होगा जो कि आपको जस्ट मोबाइल के ऊपर ही शो होगा। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन लगा के दिखा दूंगा जिसके अंदर आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं जो कि ऑप्शन हमें यहाँ पे रिसीव हो रहे होंगे। अदरवाइज़ अगर आप नॉट इंटरेस्टेड को करते हो, नॉट इंटरेस्टेड का हमें रिस्पॉन्स यहाँ से आ जाएगा। सो, इसके बाद अगर आप लोग पैनल के अंदर चैट बॉट्स क्रिएट करना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं कि आप अपना चैट बॉट किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे चैट बॉट्स अपने क्रिएट किए हुए हैं। अगर आप यहाँ से अपने फ्लो बॉट क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपने फ्लो बॉट्स भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं आप लोग को फ्लो बॉट दिखा देता हूँ कि फ्लो बॉट्स आप किस तरह से क्रिएट आउट कर सकते हैं। आपका यहाँ पे एक फ्लो बन जाएगा जिसके थ्रू आप अपने फ्लो बॉट्स को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने जितने भी फ्लोज़ हैं वो आप यहाँ से डायरेक्टली बना सकते हैं, जो कि फ्लो बॉट के ऑप्शन के अंदर आपको मिल जाते हैं। अगर आप इसकी प्रॉपर एक क्लास चाहते हैं तो आप मुझे रिक्वेस्ट करें, मैं आपको एक वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा इसकी। ओके, सो अगर आप ये चीज़ बाय करना चाहते हैं और अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं कि आप भी अपने ऑटोमेशन के ऊपर अपने बिज़नेस को लाना चाहते हैं और आप WhatsApp Business API के थ्रू अपने बिज़नेस को ग्रो करना चाहते हैं तो आप हमारे किसी भी एजेंट के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ हमारे आप यूएन नंबर के ऊपर भी डायरेक्ट कॉल करके हमारे कस्टमर एजेंट्स के साथ आप डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप हमारे व्हाट्सएप के ऊपर भी डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। हमारे एजेंट्स आपके लिए 24/7 अवेलेबल हैं ताकि आपको गाइड आउट कर सकें। Thank you.